नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. किसी ने बहुत सुंदर कहा है, स्वास्थ्य सबसे बड़ा उपहार है, संतोष सबसे बड़ा धन है और वफादारी सबसे बड़ा संबंध है। तो जीवन में आगे बढ़ने के लिए अच्छा स्वास्थ्य आपका होना चाहिए, संतोष की भावना होनी चाहिए और ईमानदारी से काम करने की इच्छा शक्ति होनी चाहिए। आप आगे बढ़ेंगे तभी, और जब आप आगे बढ़ेंगे तो उसमें आपकी हेल्प करते चले जाएंगे आपके तारे। आइए जानते हैं आज क्या है आपके तारे का संदेश, आपके नाम बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। साथ ही आज के उपाय में होगा एक विशेष उपाय। तो जल्दी से शुरू करते हैं आपके तारे। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 2 अप्रैल 2023 दिन रविवार, चैत्र मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, द्वादशी तिथि है, मघा नक्षत्र है। चंद्रमा सिंह राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य मीन राशि में विराजमान है। अभिजीत मुहूर्त का समय होगा आज दोपहर 12 बजे से दोपहर बारह बजकर पचास मिनट तक। जो भी शुभ काम, महत्वपूर्ण काम आपको करना है, आप अभिजीत मुहूर्त में करेंगे तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा पाँच बजकर छह मिनट से लेकर के छह बजकर उनतीस मिनट शाम तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी महत्वपूर्ण काम ना करें। दिशा शूल है पश्चिम दिशा, तो पश्चिम दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। रिश्ते और मजबूत होंगे, कहीं से शुभ समाचार मिलेगा, धन लाभ की कोशिशें सफल होंगी, अपने काम में और तेजी लाने की आवश्यकता है। शुभ रंग केसरिया। उपाय, किसी गरीब को गुड़ का दान करें। वृष राशि, परिवार से जुड़े काम बनेंगे। वाणी का प्रयोग सोच समझकर करना होगा। कोई भी काम जल्दबाजी में करने से बचें। यात्रा से लाभ का योग बन रहा है। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें।
मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों का मन उत्साहित रहेगा। परिवार के लोगों से सपोर्ट मिलेगा। आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी। करियर को आगे बढ़ाने के लिए नए सिरे से विचार करें। शुभ रंग भूरा। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। कर्क राशि। हर बात सोच समझकर बोले। परिवार पर ध्यान देना होगा। उधार लेन देन से बचना होगा। प्रॉपर्टी में निवेश अभी ना करें। शुभ रंग हल्का पीला। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। सिंह राशि। मन की टेंशन दूर होगी। धन लाभ का योग बन रहा है। किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात होगी। गुस्से में किसी से कोई बात कहने से बचें। शुभ रंग लाल। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। कन्या राशि। कन्या राशि वाले अपने खर्चों को कंट्रोल करें। परिवार को और समय देना होगा। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। पैसा उधार लेकर कोई काम ना करें। शुभ रंग मरून। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। तुला राशि। धन लाभ के रास्ते बनेंगे। आपका मान यश और बढ़ेगा। सुख सुविधाओं की प्राप्ति होगी। रुके हुए काम बनेंगे। शुभ रंग क्रीम। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों का हुनर कामयाबी दिलाएगा। लोग आपकी बात मानेंगे। अहंकार की भावना रखने से नुकसान होगा। अपनी सेहत पर ध्यान देना होगा। शुभ रंग हल्का लाल। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। धनु राशि। धनु राशि वालों को भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। धन प्राप्ति का योग बन रहा है। आपके रुके हुए काम पूरे होंगे। कहीं घूमने जाने की योजना बनेगी। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, गायत्री मंत्र का एक माला जाप करें।
मकर राशि, क्रोध में आकर फैसला करने से बचें। रिश्तेदारों से मतभेद हो सकता है। काम में आ रही रुकावटें दूर करने में आप कामयाब होंगे। नए लोगों से मुलाकात होगी। शुभ रंग नीला। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। कुंभ राशि, योजना बनाकर काम करना होगा। अपने पैसे को बचाने की आदत बनाएं। इमोशनल होकर कोई भी फैसला करने से बचें। परिवार से सहयोग मिलेगा। शुभ रंग नारंगी। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। मीन राशि, धन लाभ का योग बन रहा है। परिवार के साथ वक्त बीतेगा। धार्मिक कार्यों में मन लगेगा। हर काम सोच समझकर करना होगा। शुभ रंग पीला। उपाय, किसी गरीब को सफेद मिठाई का दान करें। अब वक्त है आज के उपाय का। सरकारी नौकरी की प्राप्ति के लिए आप ये उपाय करें। रविवार से शुरू करके प्रतिदिन भगवान सूर्य को अर्घ दें, यानी जल अर्पित करें और प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। शनिवार के दिन तीन गरीबों को भोजन दान करें। तो भगवान सूर्य की पूजा से, सूर्य को जल देने से सूर्य मजबूत होगा, हनुमान चालीसा पढ़ने से मंगल ग्रह से शुभ फल मिलेगा और शनिवार के दिन गरीबों को भोजन कराने से शनिदेव प्रसन्न होंगे। और जब ये तीन ग्रह अनुकूल होंगे तो सरकारी नौकरी की प्राप्ति में आपको मदद मिलेगी। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपके तारे आपका दिन बनाएंगे, जीवन में खुशियां लाएंगे। नमस्कार।